नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका एक बार फिर हमारे यूटूब चैनल नकुल प्रोपर्टी पर आज की ये वीडियो बड़े प्लोट साइज वालों के लिए हैं जो लोग बड़ी प्रोपर्टी ग्रेटर नोयडा में पर्चेज करना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो में मैं आपको 310 मीटर की कोर्णर की यूनिट देने वाला हूँ नीव कंस्ट्रक्शन 4BHK का बना हुआ ग्राउंड फ्लोर 310 मीटर में ग्रेटर नोयडा सेक्टर सिग्मा 2 में 310 मीटर की यूनिट है बराबर में Green BELT है अगर इसकी आप Green BELT देखेंगे बड़ी लंबी चोड़ी इसकी Green BELT है कि सेतर के िसगे जड़ को आप कैंटर के चारों तरफ असी मीटर असी मीटर शाठी मीटर और 1130 मीटर जंटर का रिन्हें तो दिएग overview लोक आप पर वादट करें हैं सिब्सक्राइब सबूब को क्या बेर इक्षर तून सेक्टर इस से थीश जैसे आप से क्र caso डू से सिंगल सिर्फम्राइन आपको दूगा तो यहां पर सैयंति में अगर देखेंगे हैं अगर आपको पल नियहां और पर कितने एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो एक टोटल दस तोटल सेक्टर के अंदर यहां पर दिये हुए है अगर देखें आप इसमें प्लोट की बात करें तीन-फों मीटर के पिलोट इसमें साड़े-बारे मीटर का फ्रेंट होता है चोबिस मीटर की डैप्ट होती है और प्लोट साइज देखने हों बिलेगे 16 मीटर होता है और 31.26 मीटर की इनकी डैप्ट होती है तो यह प्लोट साइज है तो चलते हैं सैक्टर सिगमा-2 की तरफ देख लेते हैं घर बना हुआ कैसा है सिगमा-2 में 300 मेर में यहाप देख रहें है साढ़े-बारे है इसको आप पार्क कह लीजिए ग्रीन बेल्ट कह लीजिए कि इसमें आपके छोटे मोटे फंक्शन यहाँ पर आप कर सकते हैं इतने स्पेस के साथ ही ग्रीन बेल्ट आपको मिलती है सिग्मा टू में इस घर के पास अब 12 मेटर रोड साउथ इस्ट फेसिंग करता हुए घर है इसका जो गेट खुला हुआ है यह इस्ट दिसा की और पूरब दिसा की और इसका गेट है जो वैस्ट की और है कोरनर का जो रोड आता है यह कोरनर पर उस तरप आके मिल जाते हैं तो एक कोरनर की यूनिट 300 मीटर में अंदर चलते हैं रोड से बड़ा उपर ये धाई फिट का इसका भराव भी किया हुआ है तो ये 2022 का निव कंस्ट्रक्शन है इसमें आप देखे पूरा वर्क इनोंने निव तरीके से किया हुआ है ये नीचे की तरफ पत्थर का वर्क आप घर में देखेंगे टू कार पार्किंग के लिए इनोंने नीचे इसमें दिया हुआ है दिवारों पे टाइल्स का वर्क इनोंने किया हुआ है आपर तो दो पार्किंग आप यहां पर कर सकते हैं पहले चलते हैं इसके होल में जैसे ही आप इस घर में एंट्री करते हैं तो बड़े इस पेश के साथ आपको ये होल मिलता है जिसकी आप रूप पर वर्क देखेंगा अच्छे डिजाइन के साथ पी ओपी का वर्क इस पर किया हुआ है मकान की मजबूती की बात करें ये इस टेयर है उपर के फिलोर पर जाने के लिए इसकी दो तरफ से एंट्री है इन और आउट दोनों साइड से तो ये होल आपको अच्छे स्पेश के साथ आपको मिलता है तो इस घर को जो बनाया है बिल्कुल अपने परसनल यूज के लिए बनाया हुआ है कि पहले इसका बैद्रोम देख लिए बाग की बताता रहूंगा आपको पीच-बीच में बैड्रोम की अगर डायमेंशन की बात करेंगे बीस बाइप बाइस की डायमेंशन है तो बड़े बैड्रूम है कोई छोटे बैड्रूम इसमें नहीं है तो साड़े इसे तरीके के बने हुए है इस तरीके से चारो बैड रूम में फोर वोस रूम आपको मिलेंगे पूरे कंप्लीट वर्क के साथ तो इसमें देखिए जैसे कि इन्होंने अपने लिए बनाया है तो नीचे का फिलोर पूरा रहने के लिए वैल मैंटेन फिलोर है ओपन किचन आ आपको जैसे अपने अकोर्डिंग थोड़ा इसको मोडियोलर करना है तो थोड़ा तो देखिए अपने अगर किसी का भी लोग है पैसा तो घर में लगता ही है आप कितना भी पैसा आप लगा लीजिए तो किचन के बाद जो इसका दूसरा बैड रूम है ये वाला है अंद आप चलते हैं ये तो फोर बैड रूम ये बैड रूम इसके जो पीछे के ये मास्टर बैड रूम में इनकी डैमेंशन 24 बाई 26 की है पूरा रूप पर वर्क है वैल मैंटेन बैड रूम है तो बैड रूम में आपको कुछ अधर से तो मेरे ख्याल से ऐसा लगनी रहा बाक वो इस पेस है तो फोर बैड रूम इसी डीजाइन में बने हुए 310 मेटर के इस घर में आप इसको इसली अवेलेबल कर सकते हैं अब यहां से बाहर अगर आप जाते हैं घर के बाहर से देगे कैसे एंट्री है इस अपने घर से आप जैसे 12 मेटर रोड लेकर सेक्टर के बा यह बना हुआ है एक घर यह बना हुआ है तो इस लाइन में टोटल जो कोठी बनी हैं तीन हैं भी दस पिलोटों में तो सौात खाली पड़े हुए तो यह कम मैंट आ जाता है इस मैं गेट पर आप जाते हैं तो बहार निकल जाते हैं यह लोकेशन का घर है इसकी रजिस्ट के आपके वेजिश्टी चार्ड लगते हैं तो सिग्मा टू सैक्टर सैंथिस के फिरेंट टू बैक का ये घर एक अच्छी लोकेशन का आप परचेज कर सकते हैं डारेक्ट ओनर दुवारा मीटिंग इसकी आपके कराई जाएगी ओनली फोर स्रियार में जिसमें आप आकर इस कोर्नर के साथ चलिए